Hello everyone, welcome back to Techno Rajasthan. तो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे राजस्थान कोआपरेटिव बैंक रिक्रूटमेंट 2021 के बारे में, जो आपके सहकारी बैंक के अंदर वैकेंसी निकल रखी है, जिसके अंदर LDC, junior assistant, cashier, store keeper सहित विभिन्न पदों पर जो वैकेंसी निकली थी उसके अंदर कुछ न्यू चेंजेस हुए हैं, नए बदलाव हुए हैं एंड साथ ही में आवेदन की तिथि भी बढ़ा दी गई है। तो हम देख लेते हैं क्या इसके अंदर जो न्यू रूल्स आए हैं और कब तक इसके लिए आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। और एक बार आपको डिटेल्स में बता देता हूं कि क्या इसमें एजुकेशन क्वालिफिकेशन है, कितनी क्या पोस्ट है, सब कुछ डिटेल्स के साथ। तो दोस्तों, उससे पहले आप सभी को धुरीना एप्लीकेशन के बारे में बताना चाहूँगा, जहां पर आप जो जानते ही हैं इन लोग जो सुभाष चारण सर है, ठीक है। तो सुभाष चारण सर जो राजस्थान के सबसे बेस्ट एंड शानदार फैकल्टी है राजस्थान की, और उनकी टीम द्वारा आपको जो धुरीना एप्लीकेशन के कोर्सेज पर 90% तक की छूट मिल जाएगी, ठीक है। जो राजस्थान के सभी कोर्सेज पर अप टू 90% आपको डिस्काउंट मिल जाएगा, जिसमें आरपीएससी की जो आरएस वैकेंसी है उसका कोर्स आपको मात्र पंद्रह सौ रुपये में, ठीक है। एंड जो एसएससी जीडी का कोर्स है आपको मात्र पाँच सौ रुपये में आप अपनी तैयारी कर सकते हैं एसएससी जीडी की। एंड जो REET का जो से, REET सेकंड लेवल एसएसटी का है उसका सात सौ रुपये में। एंड जो RPSC SI की आप जो कोर्स ले सकते हैं मात्र पंद्रह सौ रुपये में, ठीक है। एंड साथ ही में आपको फ्री में पीडीएफ फाइल्स भी आपको यहाँ पर मिल जाएगी सभी स्टूडेंट्स के लिए। तो आपको जो धुरीना एप्लीकेशन की लिंक है डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो प्ले स्टोर में जाकर भी आप डाउनलोड कर सकते हैं, ऐप स्टोर में एंड जो गूगल प्ले स्टोर दोनों के अंदर आपको मिल जाएगा। तो आप जो राजस्थान के जो बेस्ट टीचर है सुभाष चारण सर द्वारा अपनी तैयारी करना चाहते हैं तो आप धुरीना एप्लीकेशन डाउनलोड करके ये कोर्स परचेज कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो हम देख लेते हैं जो क्या इसकी डेट बढ़ाई गई है, जो राजस्थान कोऑपरेटिव रिक्रूटमेंट बोर्ड है जो बैंक है केवीवीएस के अंदर, तो पहले इसकी जो लास्ट डेट थी आपके बीस मार्च, जो बीस अप्रैल दो हज़ार इक्कीस थी, ठीक है। बीस अप्रैल बीस मार्च से इसके फॉर्म स्टार्ट हुए थे एंड जो बीस अप्रैल इसकी लास्ट डेट थी, बट इसको जो बढ़ा दिया गया है। रीज़न आप सभी को पता है कि जो ईडब्ल्यूएस के अंदर न्यू चेंजेस हुए थे कि ईडब्ल्यूएस के अभ्यर्थी को छूट दी जाएगी एज लिमिट के अंदर एंड जो फॉर्म भरने जो फीस के अंदर भी छूट दी जाएगी, तो इसी वजह से ये आवेदन की डेट बढ़ाई गई है। तो अब दस दिन और एडवांस एक्स्ट्रा दे दिए गए इसके अंदर, तो जिन्होंने अभी तक अप्लाई नहीं किया है वो तीस अप्रैल दो हज़ार इक्कीस तक आवेदन कर सकता है, ठीक है। और ऑफिशियल प्रेस नोट भी आप सभी को बता देता हूं मैं, ठीक है दोस्तों। तो कल ही जो राजस्थान कोआपरेटिव बैंक की तरफ से ये प्रेस नोट जारी किया गया है, नोटिफिकेशन, जिसमें बता रखा है कि जो उपभोक्ता सहकारी होलसेल भंडारों व क्रय विक्रय सहकारी समितियों में जो टोटल तीन सौ पिचासी पदों पर है एंड जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन सभी के लिए ग्रेजुएशन है, यानी अगर आपके पास स्नातक है या फाइनल ईयर में है तो आप इस पोस्ट के लिए आवेदन कर सकते हैं। और ईडब्ल्यूएस के जो महिला एवं पुरुष पुरुष अभ्यर्थियों को इसमें छूट दी गई है, जो पुरुष अभ्यर्थियों को पाँच साल की इसमें छूट दी गई है। पहले यहाँ पर छूट नहीं मिली थी ईडब्ल्यूएस के अभ्यर्थियों को, लेकिन जो अभी बजट दो हज़ार इक्कीस के अंदर सीएम अशोक गहलोत सर ने कहा था कि जो ईडब्ल्यूएस को भी आयु व जो शुल्क में छूट मिलेगी। तो इसीलिए सभी वैकेंसीज के फॉर्म फिर से रीओपन होंगे जिनके भी एग्ज़ाम अभी तक नहीं हुए हैं। ठीक है तो Cooperative Bank ने सबसे पहले इनके फॉर्म रीओपन कर दिए, यानी फॉर्म तो चल ही रहे थे, उसकी डेट को एक्सटेंड कर दिया है और ये ई डब्ल्यू एस का जो प्रावधान था इसमें ऐड कर दिया गया है। तो पुरुषों को पाँच साल, जो मेल कैंडिडेट्स उनको फाइव इयर्स का एज रिलैक्सेशन मिलेगा एंड जो फीमेल कैंडिडेट्स है उनको टेन ईयर्स का एज रिलैक्सेशन मिलेगा। ठीक है, और साथ ही में आवेदन करने की तिथि में एंड जो परीक्षा शुल्क में भी इसमें छूट दी गई है एंड जो आपकी डेट बढ़ाकर 20 अप्रैल 2021 थी, उसको बढ़ाकर 30 अप्रैल 2021 तक आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। ठीक है, ये ऑफिशियल प्रेस नोट आप सभी देख सकते हैं और आवेदन कैसे करना है, क्या एजुकेशन क्वालिफिकेशन है, सब कुछ डिटेल्स में आपको जानकारी हमारी website Techno Rajasthan dot in पर मिल जाएगी। ठीक है, तो टोटल तीन सौ पिचासी पोस्ट है एंड जो इसमें जो अलग अलग पोस्ट है, जैसे L D C junior assistant and जो स्टोर कीपर, गोडाउन कीपर, जो इसमें ये वैकेंसीज निकल रखी है, तो सभी के लिए एक एग्ज़ाम होगा। एंड जो आपको ज्वाइनिंग के बाद आपको डिसाइड किया जाएगा कि आपको कौन सी पोस्ट देनी है। ठीक है, तो सभी typist, cashier, store keeper and इसमें जो ये वैकेंसी निकल रखी है गोडाउन कीपर, तो सभी का एग्ज़ाम एक ही रहेगा, ग्रेजुएशन बेस पे होगा। ठीक है, एंड सिलेक्शन के बाद आपको जो ऑफिस वालों के ऊपर डिपेंड करेगा कि आपको कौन सी पोस्ट दी गई है। ठीक है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद ही आपको पोस्ट मिलेगी कि स्टोर कीपर बनाया जाएगा, गोडाउन कीपर बनाया जाएगा या फिर एलडीसी जूनियर असिस्टेंट या फिर टाइपिस्ट बनाया जाएगा। ठीक है, तो आपके पास जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन इसमें ग्रेजुएशन होनी चाहिए। ठीक है, एज लिमिट की अपने यहाँ पे बात करें न्यूनतम 21 वर्ष, अधिकतम 30 वर्ष है। बाकी जो कैटेगरी वाइज छूट मिल चुकी है, जैसे हर हर वैकेंसी के अंदर रहती है वही छूट आपको यहाँ पे मिलेगी और जो ई डब्ल्यू एस को भी यहाँ पर छूट दे दी गई है। ठीक है, तो महिलाओं को दस साल की है, पुरुषों को पाँच साल की है। एंड एप्लीकेशन फ़ीस है यहाँ पर जो जनरल, ओबीसी, एमबीसी जो नॉन क्रीमिलियर है उनकी बारह सौ रुपये है एंड जो S C, S T, E W S की छः सौ रुपये यहाँ पे फ़ीस रखी गई है। ठीक है, तो सब कुछ जानकारी आपको हमारी website Techno Rajasthan dot in पर मिल जाएगी। क्या एग्जाम पैटर्न रहेगा, क्या सिलेबस रहेगा, सब कुछ। और आपको कुछ पूछना हो तो मुझसे कमेंट करके बता सकते हैं, आप सभी देख लीजिएगा। ठीक है दोस्तों, तो आप सभी को best of luck, thank you so much.